बंगाल के चंडाल लोग ही चानक के हैं अगर आप बुद्ध भासा यानि के पाली भासा, मगद भासा या कौसली भासा जिसको पाली बोलते हैं कौसली थी पहले फिर मगदी हुई फिर पाली बनी अब हिंदी है इस भासा को अच्छे तरह जानते हैं तो बंगाल के चंडाल लोग ही चानक के हैं ये बात बिलकुल 200% सही है चंडाल का जो अर्थ होता है पाली के अंदर वो होता है चंदर प्लस मंडल यानि चंदर प्लस मंडल चंद जो बोलते हैं चंद बोलते हैं चांद को और मंडल बोलते हैं आभा को पाली गेंदर जो आपने देखा होगा कि जब फुल मून होता है तो चंदर मा के उपर एक गोल घेरा बनता है कभी आप सरग पूर्ण मा पर जाके देखेंगे तो चंद्रमा के चातरफ पर बहुत बड़ा औरा बनता है, घेरा बनता है, सफेद रंगा बलकुल, उसको बोलते हैं, आभा बोलते हैं उसको, भा माने होता है चमकीला पाली में और आभा माने जो पूरी तरह से आया हुआ हो, और जो चंद्रमा के चातरफ होता है उसको चंद और मंडल यानि चंद और मंडल तो उससे बना है चंद मंडल यानि चंडाल चंडाल वो लोग हैं जो पूरण मास्यों पूरी आभा रखते हैं मगर मनुस्य कैसे आभा रखता है नीचे मनुस्य आभा रखता है ऐसे कि अगर वो विपस्णा करे साधना करे और धम की बा कि उनके मुख मंडल के चारो तरफ एक औरा एक चमक रहती थी हम ऐसा क्योंकि वो सच्चाई की वो इमानदारी की और वो मेहनत की और उनके शुद्ध होने की चमक थी उस औरा का आज तक जवाब नहीं है जो चारो तरफ घेरा उनका आता है इसलिए फोटो में वो औरा बनाय की अंदर ही महिलाओं को विपस्टना करके सुद्ध होने की अनुमती थी जो भगनवान बुद्ध ने भंगी बुद्ध ने जो भगवान बुद्ध ने उस समय दी और भूत सारी महिलाएं उस समय अपने चंद मंडल से लापराप्त किया और बहुत ज़्यादा उनके औरा उनका रहा है, इसलिए उनको चंडी बोलते हैं, यानि जो मनुस्य है, जो आदमी है उसको चंडाल, और जो औरत है उसको चंडी बोलते हैं, आपने नाम सुना होगा अवंती के राजा थे, अवंती उज्यन के आसपास का एरिया है, वहां के राजा थे चंड पजोत, यानि च चंद्र की तरह प्रजलित होते हैं, चंद्रमा की तरह प्रजलित होते हैं, चंद्रमा की तरह बलकुल रहते हैं, जबकि यहां चंद्र का मतलब बाद में आते आते बना दिया कि बहेंकर, बहेंकर नहीं है इसका मतलब, इसका मतलब है चंद्र की तरह, चंद्रमा की तरह है, वही आपने देखा होगा, जो चंडीगड है, čंडीगड जो शहर है, चंडीगड शहर में गड़ जो गह को बोलते हैं, गह जतने भी हैं, वो बात में गड़ बनें, तो चंडीगड जो है वो उस महिला के नाम पर है, जिसके औरा यानि जिसके आभा बहुत जाद रही, इसलिए उस सेहर का नाम चंडीगर पड़ए आपने चंड सुना होगा चंड का मतलब होता है या चंड का मतलब आज की भाषा में चंड भी बोलते हैं तुरा परिवार जिसमें अधिकतर लोग बहुत ज्यादा ग्यानी हों और अरत हों या सगदागामी हो या अनागामी हो जो भी हो मतलब उन्होंने कोई ना कोई धम में ऐसा इस्थान प्राप्त किया है उस कुल में उस पूरे कुल का नाम ही चंडाल कुल पढ़ गया और चंडाल कुल इसलिए पढ़ा है क्योंकि उनकी आभा बहुत ज़्यादा हो गई उसको नीच कुल भी बोला गया बाद में नीच कुल का मतलब है नीच का मतलब होता है नित्य कुल यानि कि जो नित्य को प्राप्त हो गए पाली में निच का मतलब होता है नित्य कुल तो इस तरह से अरत हुए लोग चंडाल लोग होते हैं एक सब्द होता है चंडिक चंडिक के या चानक के, बाद में इसको चानक बोला गया, इसका मतलब है, जिसमें ये भाव हो, जिसके अंदर चंद्रमा जैसी शांती का भाव हो, उतने ज़्यादा औरा हो उतना ज़्यादा ग्यान हो, उसको चंडिक बोलते हैं, इस चंडिक को बाद में चानक या चानक के बुला गया और ये एक knowledge की degree होती है यानि जिसमें चंदरमा की आभा जैसा गुण है वो उसकी degree हो गई उस degree के कारण ही चानक पड़ा और चानक के बहुत होते हैं चानक के एक नहीं होता जो उस आभा को प्रापक लेता है ये एक degree है वो चानक के हो जाता है इसलिए जो चानक के लोग हैं जो चंडाल लोग हैं वही चानक के हैं ये बात 200% ठीक है धन्यवाद जो चानक के लोग हैं